तो हेलो दोस्तों, फाइनली एक न्यू जॉब नोटिफिकेशन आउट हो चुकी है। J&K fresh job recruitment है 2022 की, जिसमें बोथ मेल और फीमेल अप्लाई कर सकते हैं। 10th पास, 12th पास और ग्रेजुएशन पास जॉब्स हैं। सैलरी 25,000 पर मंथ रहने वाली है। ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करना है। कैसे आपको इसके लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करना है, क्या क्वालिफिकेशन है, कौन से पोस्ट्स हैं, वो सब कुछ हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे सब कुछ इसके बारे में, टोटल कितने पोस्ट्स हैं। वीडियो को एंड तक देखना। चैनल पर पहली बार आए हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पर रखना ताकि आपको इसी तरह के लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहे। Let's start our video. दोस्तों सबसे पहले आप हमारे ऑफिशियल वेबसाइट पर यहां पर चेक कर सकते हो fresh jobs in J&K, salary 25,000, qualification 10th, 12th और ग्रेजुएशन। कौन से जॉब्स हैं चेक करेंगे। यहाँ पर पहला पोस्ट है tech instructor, number of posts 2 है। नेक्स्ट पोस्ट है emergency medical technician, number of posts 3 है। नेक्स्ट पोस्ट है पायलट, जिसमें नंबर ऑफ पोस्ट्स 2 है। और इम्पॉर्टेंट डेट्स की बात करेंगे, स्टार्टिंग डेट इसके लिए 18/5/2022 है। आज से ये फॉर्म स्टार्ट हुए हैं और 25 मई 2022 को लास्ट डेट है। एडवर्टाइजमेंट नोटिफिकेशन नंबर 2 ऑफ 2022 यहाँ पर आप देख सकते हो। हेल्प फाउंडेशन J&K की तरफ से न्यू जॉब नोटिफिकेशन निकाली गई है। इनकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो है www.helpfoundationjk.com। ये जम्मू एंड कश्मीर के जॉब्स हैं। अब हम इनकी ऑफिशियल वेबसाइट चेक करेंगे, क्या कुछ एलिजिबिलिटी है, कौन से पोस्ट्स हैं, कैसे आपको अप्लाई करना है। वीडियो अगर आपको पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करना। सबसे पहले आपको इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है helpfoundationjk.com। फिर आपको यहाँ पर कैरियर्स पर चेक करना है। कैरियर्स पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो recruitment for the position of tech instructor, emergency medical technical and pilot, इस पर आपको क्लिक करना है। जो यहाँ आप इस पर क्लिक करोगे आपके सामने यहाँ पर न्यू पेज ओपन होगा। यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर पहले ही recruitment for the post of tech instructor, emergency medical technician and pilot सामने आएगा और नोटिफिकेशन आप डाउनलोड कर सकते हो। अलग अलग नोटिफिकेशन है, अलग अलग एडवर्टीजमेंट है। यहाँ पर आप देख सकते हो, चेक कर सकते हो क्या नोटिफिकेशन है। सबसे पहले हम यहाँ पर नोटिफिकेशन चेक करेंगे। नोटिफिकेशन आप यहाँ पर चेक कर सकते हो, help foundation J&K human effort for love and peace. यहाँ पर आप देख सकते हो J&K के लिए न्यू पोस्ट्स हैं और यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट्स को फिर कंफ्यूजन रहता है कौन से स्टूडेंट्स इसके लिए एलिजिबल हैं। इन्होंने इस नोटिफिकेशन में साफ साफ लिखा है, यहाँ पर आप देख सकते हो जो भी J&K UT के स्टूडेंट्स है वो इसके लिए एलिजिबल है, वो इसके लिए एलिजिबल है। जितने भी स्टूडेंट्स J&K UT के हैं वो इन पोस्ट्स के लिए एलिजिबल हैं। और ये जो पोस्ट्स हैं यहाँ पर आप देख सकते हो श्रीनगर में 2 पोस्ट्स और बड़गाम में यहाँ पर आप देख सकते हो 2 पोस्ट और डिस्ट्रिक्ट श्रीनगर में 1 पोस्ट। इसी तरह ये इन डिस्ट्रिक्ट्स में पोस्ट्स हैं, लेकिन J&K UT के सभी स्टूडेंट्स इसके लिए एलिजिबल हैं। पोस्ट नेम पहले हमने डिस्कस किया हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर। टेक इंस्ट्रक्टर, इसके टोटल 2 पोस्ट्स हैं और यहाँ पर आप देख सकते हो पे लेवल 25,000 पर मंथ। इसके लिए मिनिमम क्वालिफिकेशन आपको दी गई है इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर। इसी तरह सेकंड जो पोस्ट है वो है इमरजेंसी मेडिकल टेक्नीशियन, 3 पोस्ट टोटल है और इसके लिए जो क्वालिफिकेशन रहने वाली है वो 10+2 विद साइंस और above qualification with minimum 2 years diploma in emergency medical technician operation. इसी तरह नेक्स्ट पोस्ट है, यहाँ पर आप देख सकते हो अलग अलग इनके लिए पे लेवल रखी गई है। पायलट के लिए 12,562 और इमरजेंसी मेडिकल टेक्नीशियन के लिए 13,500 और जो पायलट पोस्ट है 2 पोस्ट टोटल है। और यहाँ पर आप देख सकते हो इनकी qualification minimum matric with valid heavy medium passenger motor vehicle driving licence. और साथ में इन्होंने यहाँ पर यह भी कहा है preference will be given to candidates of same district for which the post is mentioned above. ज्यादातर प्रेफरेंस उन स्टूडेंट्स को दी जाएगी जो स्टूडेंट्स इन डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं। यह है इनकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन। अब हम देखेंगे कैसे आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करना है अलग अलग पोस्ट के लिए। ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करने के लिए आपको इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है। यहाँ पर आप देख सकते हो अलग अलग लिंक्स दी गई है post wise. Link for online application यहाँ पर आप देख सकते हो, first link here to apply for the post of tech instructor, इसी तरह second link here to apply for the post of emergency medical technician, इसी तरह third link here to apply for the post of pilot. जो जो क्वालिफिकेशन इन्होंने वहां पर मेंशन की है, अगर आपके पास वो क्वालिफिकेशन है तो आप इसके लिए एलिजिबल हो, आप इसके लिए अपना फॉर्म सबमिट कर सकते हो। जिस फॉर्म के लिए आप अप्लाई करना चाहते हो उस पर आपको क्लिक करना है तो आपके सामने एक फॉर्म नजर आएगा। ये फॉर्म आपको सबमिट करना है, जैसे कि job title tech instructor dear candidates. यहाँ पर आप फुल एलिजिबिलिटी देख सकते हो, फुल पढ़ सकते हो क्या क्या मेंशन किया गया है। और position 2 contract part time job है, ड्यूरेशन 6 मंथ्स और इसके लिए यहाँ पर आप देख सकते हो 25,000 पर मंथ आपको सैलरी मिलने वाली है। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको अपनी ईमेल यहाँ पर फिलअप करनी है। उसके बाद आपको अपना नाम, then उसके बाद अपना कॉन्टैक्ट नंबर, इसी तरह जो ईमेल आपने फिलअप की वो ईमेल नंबर, एजुकेशन, जो जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपके पास है वो आपको यहाँ पर मेंशन करनी है। जो इस पोस्ट के लिए एलिजिबिलिटी रखी गई है वो आपको यहाँ पर मेंशन करनी है। इसी तरह फील्ड ऑफ स्टडी, वो फील्ड आपको यहाँ पर चूज करना है। इसी तरह एक्सपीरियंस, अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस हो इस फील्ड के रिलेटेड तो आपको वो मेंशन करनी है। इसी तरह एक्सपीरियंस इन मॉनिटरिंग, then अगर आपके पास यहाँ पर एक्सपीरियंस है तो आपको यहाँ पर कोर्स चूज करना है, अगर नहीं है तो नो एक्सपीरियंस चूज करना है।
Then उसके बाद यहाँ पर अगर आपने रोबोटिक्स कोर्स लिया है तो फुल टाइम पार्ट टाइम जो भी है, अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है तो नो एक्सपीरियंस। प्रोग्राम लैंग्वेज, कौन सी लैंग्वेज आप जानते हो, C++, जावा, जो भी लैंग्वेज आप जानते हो वो आपको चूज करना है। अगर नहीं जानते हो I don't know पर क्लिक करना है। इसी तरह रोबोटिक्स सॉफ्टवेयर अगर आप इसके बारे में जानते हो तो यहाँ पर आपको चूज करना है, नहीं जानते हो I don't know पर क्लिक करना है। इसी तरह principles and fundamentals in circuit designing, mechanical electronics, या अगर आप नहीं जानते हो तो I don't know पर क्लिक करना है। Then उसके बाद मोबाइल एप्लीकेशंस, एंड्रॉयड, जो भी आपके पास है वो आपको यहाँ पर क्लिक करना है। इसी तरह आपको ये फॉर्म सबमिट करना है और यहाँ पर आपको साथ में upload supporting documents to the online form as per your response to the above questions। जो जो आपने चूज किया, जो क्वालिफिकेशन आपके पास है वो आपको यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स एडअप करने हैं, ऐड फाइल करना है। Then उसके बाद आपको यहाँ पर सबमिट करना है। जो ही आप सबमिट करोगे आपका डाटा सब कुछ इनके पास जाएगा, तो आपको इनकी तरफ से मेल आएगा और अगर आपने फ़ोन नंबर दिया तो आपको SMS आएगा। ये था एक पोस्ट के लिए। इसी तरह आपको बाकी पोस्ट के लिए भी अप्लाई करना है, कोई भी फी नहीं रहने वाला है। मैट्रिक पास अगर आप हो तो आप इसके लिए एलिजिबल हो, अगर 12th पास क्वालिफिकेशन है तो एलिजिबल हो, ग्रेजुएशन हो तो एलिजिबल हो। ये आप चेक कर सकते हो, विदाउट फी आप इसको सबमिट कर सकते हो। जो भी क्वालिफिकेशन इस पोस्ट के लिए मेंशन की गई है अगर आपके पास वो है तो आप इसके लिए एलिजिबल हो। आपको यहाँ पर ये फॉर्म सबमिट करना है। अलग अलग पोस्ट के लिए इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है। अगर आपको इनकी ऑफिशियल वेबसाइट की लिंक चाहिए या अगर आपको फॉर्म सबमिट करना है, ऑफिशियल नोटिफिकेशन देखनी है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे वेबसाइट की लिंक दी गई है, वहां पर हमने सब कुछ इसके बारे में अपलोड किया हुआ है। ये थी एक बहुत ही बड़ी अपडेट बहुत सारे स्टूडेंट्स के लिए। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो के रिलेटेड कोई भी डाउट रहता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड लक।